jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड पंचायत चुनाव 14, 19, 24 व 27 मई को राज्यपाल ने दी मंजूरी। Jharkhand में पंचायत चुनाव की डुगडुगी बज गई है। चार चरणों में मतदान कराने के लिए राज्यपाल रमेश बैस ने अपनी ओर से इजाजत दे दी है। राज्य निर्वाचन आयोग Jharkhand की ओर से शनिवार शाम साढ़े पाँच बजे चुनाव की तारीखों का ऐलान होने जा रहा है। जानकारी के अनुसार पहले चरण का मतदान 14 मई, वहीं दूसरे चरण का चुनाव 19 मई, तीसरे चरण का मतदान 24 मई और चौथे चरण का मतदान 27 मई को होगा। राज्यपाल रमेश बैस ने राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव कराने हेतु अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी है। Jharkhand राज्य अंतर्गत त्रिस्तरीय पंचायत निकायों के ग्राम पंचायत सदस्य, मुखिया, पंचायत समिति सदस्य एवं जिला परिषद सदस्य के निर्वाचन हेतु कुल चार चरणों में 14 मई, 19 मई, 24 मई व 27 मई 2022 को चुनाव होंगे। बता दें तैंतालीस सौ पैंतालीस ग्राम पंचायतों में तिरपन हज़ार चार सौ उनासी सदस्यों के लिए चुनाव होगा। वहीं तैंतालीस सौ पैंतालीस मुखिया, तिरपन सौ इकतालीस पंचायत समिति सदस्यों तथा जिला परिषद के पाँच सौ छत्तीस सदस्यों के लिए चुनाव होगा। बैलेट पेपर से चुनाव होना है। पहले चरण में ग्यारह सौ सत्ताईस ग्राम पंचायतों, वहीं दूसरे चरण में आठ सौ बहत्तर, तीसरे चरण में एक हज़ार सैंतालीस तथा चौथे चरण में बारह सौ निन्यानवे ग्राम पंचायतों में चुनाव होगा। राज्य निर्वाचन आयोग आज शाम साढ़े पाँच बजे इसका घोषणा करेगा। निजीकरण के विरोध में बैंक यूनियनों ने दी आंदोलन की चेतावनी। सरकारी क्षेत्र के बैंकों के निजीकरण को लेकर बैंक ऑफिसर्स यूनियन में उबाल है। यूनियन बड़े पैमाने पर आंदोलन की तैयारी में है। अखिल भारतीय बैंक ऑफिसर्स एसोसिएशन के सलाहकार बैंक ऑफ इंडिया अधिकारी महासंघ के महासचिव सुनील कुमार ने Ranchi प्रवास के दौरान बैंकों के निजीकरण को लेकर अपना विरोध दर्ज कराया। पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि निजीकरण से बैंकों और आम लोगों को काफ़ी नुकसान होगा। उन्होंने कहा कि सरकार बैंकों का निजीकरण कर चंद कॉरपोरेट घरानों को फायदा पहुंचाना चाहती है। सरकारी क्षेत्र के बैंक की जितनी शाखाएं देश में हैं, निजी बैंक उनके आगे कहीं नहीं टिकती। Jharkhand में लू अलर्ट जारी। Jharkhand के पलामू, गढ़वा, लातेहार, चतरा, लोहरदगा, Kodarma एवं गिरिडीह में 12 अप्रैल तक लू चलने के आसार हैं। इन जिलों में अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो सकता है। मौसम केंद्र की माने तो 14 अप्रैल तक आसमान साफ और मौसम शुष्क रहेगा। इस कारण लोगों को गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। इस बीच मौसम विभाग ने स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से चेतावनी जारी करते हुए लोगों को सावधान रहने की सलाह दी है।
रामनवमी पर Ranchi की सुरक्षा 10 ड्रोन से होगी निगरानी। रामनवमी की सुरक्षा को लेकर राजधानी में चाक चौबंद व्यवस्था की गई है। एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने शुक्रवार को बताया कि रविवार को रामनवमी जुलूस के दौरान 10 ड्रोन कैमरा से पूरे शहर की निगरानी होगी। जगह जगह 2000 जवानों की तैनाती की जाएगी। रैपिड एक्शन फोर्स की दो कंपनी, क्यूआरटी की 10 कंपनी और आईआरबी, जैप, होमगार्ड व डंडा पार्टी को लगाया जाएगा। 10 डीएसपी थाना प्रभारी के अलावा 10 इंस्पेक्टर को भी सुरक्षा व्यवस्था में लगाया जाएगा। बता दें, Ranchi पुलिस किसी भी परिस्थिति से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार है। रामनवमी पर आज निकलेगी झांकी, शोभा यात्रा कल। रामनवमी पर शनिवार को झांकी व रविवार को शोभा यात्रा निकलेगी। इसके लिए Ranchi पुलिस की ओर से शहर में अलग अलग ट्रैफिक व्यवस्था की गई है। 9 अप्रैल की दोपहर दो बजे से 10 अप्रैल की सुबह छः बजे और 10 अप्रैल की सुबह आठ बजे से 11 अप्रैल की सुबह चार बजे तक शहर में बड़े वाहनों की नो एंट्री होगी। यानी 10 अप्रैल की सुबह छः से आठ बजे तक ही शहर में बड़े वाहनों को एंट्री मिलेगी। बता दें, नागा बाबा खटाल, जाकिर हुसैन पार्क, किशोरी यादव चौक, शहीद चौक, सुभाष चौक, ग्वाला टोली, श्रद्धानंद रोड, गांधी रोड, रातू रोड से अपर बाजार महावीर चौक की ओर आने वाली सभी प्रकार के रिक्शा, छोटे बड़े दो पहिया, चार पहिया वाहनों का प्रवेश पूर्णतः वर्जित रहेगा। चौंतीसवें नेशनल गेम्स घोटाला की जांच। हाई कोर्ट ने होटवार में अरबों रुपए की लागत से निर्मित स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स व चौंतीसवें नेशनल गेम्स घोटाले की सीबीआई जांच को लेकर दायर याचिका पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई की। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई के दौरान प्रार्थियों व राज्य सरकार का पक्ष सुना। खंडपीठ ने मौखिक रूप से कहा कि खेल सामग्रियों की खरीदारी में गड़बड़ी की जांच एसीबी लंबे समय से कर रही है। अब तक मामले की जांच पूरी भी नहीं हुई है। विधानसभा समिति ने स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स निर्माण में गड़बड़ी की जांच कराने को कहा था। निगरानी आयुक्त ने जवाब में कहा भी है कि जांच एसीबी को दी गई है, जबकि एसीबी का कहना है कि स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स मामले की जांच उसे नहीं मिली है। विशेष सत्र बुलाकर स्थानीयता करे लागू लोबिन हेम्ब्रम। स्थानीयता के मुद्दे पर पार्टी के अंदर मोर्चा खोलने वाले झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि उनका आंदोलन रुकने वाला नहीं है, वह पूरे राज्य में घूमेंगे। विधायकों से स्थानीयता के मुद्दे पर साथ आने का आग्रह करेंगे। उन्होंने दो टूक भी कहा है, मैं एक इंच पीछे हटने वाला नहीं हूँ। सरकार लिखित दे कि वह विधानसभा का विशेष सत्र बुलाएगी, स्थानीयता के मुद्दे पर बहस कराए और उसे लागू कराए तो आंदोलन खत्म कर देंगे।
Jharkhand में पाँच लाख अपार्टमेंट में बारह आना बाहरी और चार आना ही झारखंडी रहते हैं। झामुमो विधायक ने कहा है कि राज्य में पाँच लाख अपार्टमेंट हैं, जिसमें बारह आना बाहरी लोग रहते हैं, चार आना ही झारखंडी रह रहे हैं। बिहार से Jharkhand अलग हो गया, लेकिन Jharkhand से बिहार अलग नहीं हो रहा है। सीएनटी एसपीटी एक्ट का उल्लंघन हो रहा है। डीसी कमिश्नर एसडीओ कुछ नहीं कर रहे, अपने लोग ही दलाल बन गए हैं। यहाँ खुला दरवाज़ा हो गया है, ये कानून सख्ती से लागू नहीं हुआ तो यहाँ के लोग गाछ के नीचे रहेंगे। उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा शराब बेचने का हमने विरोध किया है। गुरुजी शराबबंदी के लिए लड़ते रहे, हम गुरुजी को क्या मुंह दिखाएंगे, उनका मान सम्मान कैसे बचाएंगे। dumka में नदी में नहाने के दौरान दो भाई की डूबने से मौत। Jharkhand के dumka जिले के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के भुरकुंडा में शनिवार की दोपहर भुरकुंडा नदी में नहाने गए दो बच्चों की डूबने से मौत हो गई। बताया जा रहा है कि संजू पंडित का पुत्र विशाल पंडित पहले नहाने के लिए नदी में उतरा। जब वह गहरे पानी में डूबने लगा तो छोटा भाई भी अमित पांडे पानी में कूद गया। उसे बचाने के प्रयास में अमित भी डूब गया। मृतक के मंझले भाई छोटू पंडित ने बताया कि दोनों भाई नहाने के लिए घर से निकले थे। Ranchi dumka इंटरसिटी एक्सप्रेस का टाइम बदला। गोड्डा dumka Ranchi इंटरसिटी एक्सप्रेस के उद्घाटन के समय में बदलाव किया गया है। आज गोड्डा रेलवे स्टेशन से ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट पर रवाना किया जाएगा। इसको लेकर गोड्डा रेलवे स्टेशन पर सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है। बता दें, मुख्य अतिथियों को मंच पर बैठाया जाएगा, बाकी आगंतुकों के लिए मंच के सामने कुर्सियां लगाई गई है। इसको लेकर डीसी भोर सिंह यादव, एसपी नाथू सिंह मीना सहित एसडीओ ऋतुराज, डीडीसी संजय कुमार सिन्हा व एसडीपीओ आनंद मोहन सिंह ने स्थल का निरीक्षण किया। 9 मई को मनाया जाएगा सेंद्रा पर्व। दालमा बोरू सेंद्रा समिति ने सेंद्रा पर्व की तिथि 9 मई घोषित कर दी है। दालमा राजा राकेश हेम्ब्रम ने शुक्रवार को गदड़ा गांव के पैतृक आवास में बारह मौजा के प्रमुख लोगों के साथ बैठक करने के बाद सेंद्रा पर्व के लिए तिथि का ऐलान किया। कोरोना के कारण दो साल से सेंद्रा का आयोजन नहीं हो रहा था, लेकिन इस बार होने से लोग उत्साहित हैं। बता दें, दालमा राजा ने कहा कि सेंद्रा वीर सात मई को अपने अपने घरों से दिन में निकल जाएंगे। सात की रात दालमा पहाड़ के तलहटी में बने धार्मिक स्थल पर रुकेंगे। पहले दिन साधारण पूजा होगी, वहीं दूसरे दिन आठ मई को विशेष पूजा होगी, जिसमें छोटे जानवरों की बलि दी जाएगी। वहाँ प्रसाद भी बनेगा, जिसे सभी ग्रहण करेंगे। इसके बाद रात को विश्राम करने के बाद नौ मई को सभी सुबह चार पाँच बजे से दालमा पहाड़ पर चढ़ना शुरू करेंगे।
लातेहार में भालू के हमले से ग्रामीण गंभीर। Jharkhand के लातेहार जिले के नेतरहाट थाना क्षेत्र के नवाटोली गांव निवासी लूजन किसान को महुआ चुनने के दौरान भालू ने हमला कर घायल कर दिया। साथ के लोगों ने इसकी सूचना थाना को दी। पुलिस ने सूचना मिलते ही घटनास्थल पर पहुंचकर घायल को अस्पताल पहुंचाया, जहां ग्रामीण का इलाज चल रहा है। आपको बता दें कि इन दिनों महुआ का सीजन चल रहा है। अंधकार रहते ही टॉर्च लेकर घरों से लोग जंगल में महुआ चुनने निकल जाते हैं। पलामू के स्कूल परिसर में दफनाए जाते हैं मुर्दे। पलामू प्रमंडलीय मुख्यालय से करीब 25 किलोमीटर पर लेस्लीगंज पंचायत के बांस दोहर कन्या मध्य विद्यालय पिछले चार वर्षों से बंद है। बता दें, ग्रामीणों की माने तो लगातार कम हो रहे बच्चों की संख्या के बीच मध्याह्न भोजन को लेकर उठे विवाद के कारण स्कूल को बंद कर दिया गया। स्कूल के प्रधानाध्यापक मुकेश गुप्ता स्थानांतरित होकर अन्यत्र चले गए। वहीं एक पारा शिक्षक की वापसी हो गई, जिसके बाद स्कूल में ही ग्रामीणों ने मुर्दा का दफनाना शुरू कर दिया। यहाँ इस समय दर्जनों पत्थर कब्रों पर लगाए मिल जाएंगे। कब्रिस्तान बन चुके इस स्कूल के बच्चे अब दूसरी स्कूल में दाखिला ले चुके हैं। स्कूल केवल कागज पर जिंदा है। Ranchi में फिर सक्रिय हुआ झपटमार गिरोह। Ranchi में इन दिनों झपटमार गिरोह फिर सक्रिय हो गया है। लगातार झपटमारी की घटनाएं सामने आ रही है। ज़्यादातर बैंक कर्मी निशाने पर हैं। इस बार बैंक ऑफ बड़ौदा इरबा शाखा ओरमांझी के असिस्टेंट मैनेजर रंजना कच्छप का पर्स सदर थाना क्षेत्र में झपट लिया गया, जब वह गुरुवार की शाम अपने बैंक से कटहल मोड़ स्थित अपने घर जाने के लिए ऑटो से लौट रही थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.